हेलो फ्रेंड्स, मैं जागृति आप सभी का वेलकम करती हूँ और आज हम बनाने वाले हैं मूंग की दाल के मिनी समोसे, जो कि स्नैक के तरीके से खाए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की मज़ेदार रेसिपी। यहाँ पर एक कप मैदा ली है मैंने, थोड़ी सी अजवाइन और नमक टेस्ट अकॉर्डिंग। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और टू टेबल स्पून लगभग घी लिया है मैंने, देसी घी को मेल्ट कर लिया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और हाँ, यहाँ पर रिफाइंड ऑयल यूज़ नहीं करना है, आप देसी घी यूज़ कर सकते हैं, उससे उतना क्रिस्पी समोसे नहीं बनेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से मुट्ठी बंद करके देखेंगे और थोड़ा-थोड़ा सा पानी मिलाकर डो तैयार करेंगे। पानी को बहुत ही हल्का सा गुनगुना किया हुआ है मैंने और पूड़ी से भी टाइट डो हम लगाएंगे यहाँ। ये देखिए, हाफ कप से भी कम पानी यहाँ पर यूज़ हुआ है। अब इसको ढककर रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ पर देखिए, moong dal है ये, इसको मैंने चार पाँच घंटे अच्छे से भिगो लिया था और दरदरा पीस लिया है मिक्सी में। इसकी हम फिलिंग तैयार करेंगे। यहाँ पर दो चम्मच ऑयल लिया है, अच्छे से गर्म हो जाने दिया और जीरा ऐड करेंगे। हाफ चम्मच सौंफ ऐड की है, आप चाहें तो सौंफ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। हींग टू पिंच और कटी हुई बारीक कटी हरी मिर्च है। तीखा या कम तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और अदरक है एक छोटी चम्मच। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब आप हल्का सा भूनेंगे तो देखेंगे अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब ये जो दाल है हमने पीसी हुई है उसको डाल लेंगे पैन में और गैस की फ्लेम को धीमा ही रखेंगे क्योंकि दाल लगने लगेगी नीचे, इसीलिए। और फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको टिप्स भी बताती जाऊंगी साथ-साथ कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है इसमें। तो टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए वीडियो को देखिएगा ताकि आपके समोसे अच्छे बने, वो ना फटें। यहाँ पर धनिया पाउडर, नमक टेस्ट अकॉर्डिंग और लाल मिर्च मैंने ऐड की है।
आप खट्टा पसंद करते हो, आमचूर पाउडर मैंने भी डाला है इसमें, आप भी ऐड कर सकते हैं। गरम मसाला थोड़ा सा और अच्छे से मिक्स भी करते जाएंगे। यहाँ पर थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड किया है और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर दाल को इतना भूनना है, देखिए ये ड्राई हो चुकी है। अगर दाल में थोड़ी सी भी नमी रह जाएगी तो फिर समोसे अच्छे नहीं बनेंगे, इनकी शेल्फ लाइफ भी ज़्यादा नहीं होगी। ये देखिए दाल की फिलिंग हमारी रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम समोसे तैयार करते हैं। आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। एक बार इसे अच्छे से इस तरीके से मैश कर लेते हैं और अब इसकी छोटी-छोटी सी लोइयां बनाएंगे हम, क्योंकि हम यहाँ मिनी समोसे बना रहे हैं। ये देखिए छोटी-छोटी सी लोई बना लेंगे। ये देखिए हाथों की हेल्प से इसे अच्छे से लोई तैयार हो चुकी हैं। इसको लेकिन ढककर रख देंगे ताकि ये सूखे ना, और इसे पूड़ी के आकार का बेल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक छोटी पूड़ी तैयार करेंगे हम। इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और बहुत मोटा भी नहीं। बीच में से कट लगा देंगे, पूड़ी के बीचों बीच कट लगाएंगे। अब हमें इसे कोन के आकार में बनाना है तो हल्का सा पानी लगाएंगे। और फ्रेंड्स एक ख़ास टिप्स है, अगर आप पानी लगा नहीं लगाएंगे तो समोसे अच्छे नहीं बनेंगे और ऑयल में जाकर खुल जाएंगे। तो अच्छे से पानी लगाकर इसमें इसे बंद करना है ताकि ये कढ़ाई में जाकर खुले नहीं। अब मैंने आधा चम्मच देखिए फिलिंग ली है और इसके किनारों पर भी हल्के से पानी लगाकर हम इसे बंद करेंगे ताकि stuffing बाहर ना निकले। ये देखिए samosa रेडी हो चुका है एक। इसी तरीके से हम बाकी पूड़ियाँ भी बना लेंगे।
इस तरीके से और कट लगा के समोसे रेडी करेंगे। बाकी समोसे भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। और समोसे में फिलिंग भी ज़्यादा नहीं भरनी है हमें, ताकि ये कढ़ाई में जाकर ख़राब हो जाए। अच्छे से पानी लगाकर इनको भरना है ताकि ये खुले नहीं। और दाल में अगर ज़रा सा भी मॉइस्चर रह जाएगा, नमी रह जाएगी तो समोसे जल्दी ख़राब हो जाएंगे। तो इसीलिए दाल को अच्छे से भूनना है ताकि वो बिखरी बिखरी अलग-अलग हो जाए। और समोसे हमारे रेडी हो चुके। कढ़ाई में ऑयल ले लिया है और हल्की सी गर्म हो गई है। बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करनी है क्योंकि हमें समोसों को बहुत ही धीमी आंच पे फ्राई करना है ताकि ये गोल्डन ब्राउन धीरे-धीरे करके हो जाए। अगर यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को तेज़ करेंगे तो ये जल्दी से सिक जाएंगे और क्रिस्पी नहीं होंगे। तो इसीलिए धीमी आंच पे इनको आराम से सेकना है, जल्दीबाजी नहीं करनी है। और आप मार्केट जैसे मिनी समोसे खुद बना सकते हैं और लगभग इन्हें बनाकर हम वन मंथ से ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं। एक समोसा खुल गया तो देखिए मैंने उसे निकाल लिया था। ये देखिए हल्के हल्के ब्राउन हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे समोसे बनकर रेडी हुए हैं एकदम हलवाई स्टाइल में। तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके समोसे कैसे बने। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। थैंक यू सो मच और मिलते हैं हमें फिर से एक न्यू रेसिपी के साथ में।